हेलो फ्रेंड, आज मैं बताऊंगा आपको पशु में होने वाले हाइपोमैग्नीशियम टिटेनी रोग के बारे में, जिसे हम एचएमटी कहते हैं। इस रोग के बारे में आज आपको डिटेल से बताऊंगा कि ये रोग किसकी कमी से होता है और इसके क्या-क्या कारण हैं, क्या लक्षण है और इसका क्या इलाज करना चाहिए। इसके बारे में आज आपको डिटेल से बताऊंगा। यदि अभी आप मेरे साथ नहीं जुड़े हैं तो पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबाएं ताकि भविष्य में आने वाली हर प्रकार की वीडियो इस चैनल पर आपको समय-समय पर मिलती रहे। जो मैं आपको हाइपोमैग्नीशियम टिटेनी है, इसको कई नामों से जाना जाता है। हाइपोमैग्नीशियम टिटेनी इसको क्या जाता है, जैसे मैग्नीशियम, यदि पशु के शरीर में मैग्नीशियम की कमी हो गई है, इसे हम Grass tetany भी कहते हैं, इसे Lactation tetany भी कहते हैं और इसे White pasture poisoning भी कहते हैं। ये कई नामों से इसे रोग को जाना जाता है। अब इसका जो मैं आप बताऊं कि ये है क्या, जो हाइपोमैग्नीशियम टिटेनी है एचएमटी, ये एक तरह का मेटाबॉलिक रोग है जिसमें क्या है कि पशुओं के ब्लड के अंदर मैग्नीशियम की कमी आ जाती है और पशु क्या है कि इसके अंदर अधिक थोड़ा क्या है कि संवेदनशील हो जाता है और पशु के क्या है कि चलने में लड़खड़ाहट के लक्षण हमें दिखाई देते हैं, टिटनेस के लक्षण हमें देते हैं, पशु लेटे अवस्था में भी रहता है, यानी इसके अंदर कई प्रकार के रोगों के लक्षण हमें एक साथ दिखाई देते हैं जो एचएमटी Grass tetany रोग है इसके अंदर। अब इसका जो कारण है ये एक साफ साफ है कि इसके अंदर क्या है कि ब्लड के अंदर मैग्नीशियम की कमी की वजह से ही ये रोग होता है। अब यदि आप अपने पशु को जब भी कोई पशु चिकित्सक है या सहायक पशु चिकित्सक है, जब भी आप अपने पशु को जब देखने जाते हैं तो यदि आपको ये लक्षण दिखाई दे तो आपको ये समझ लेना चाहिए कि इसके अंदर हाइपोमैग्नीशियम टिटेनी या Grass tetany रोग है। अब इसके देखो सिम्टम्स क्या हैं। सिम्टम्स ये होते हैं कि इसमें क्या है कि पशु बार बार पैर व कान व सिर हिलाता है और पशु क्या है कि थोड़ी सी आवाज़ आती ही पशु क्या है कि बिदक जाता है। और टिटनेस की तरह इसके मेन सिम्टम्स तो ये कि टिटनेस की तरह क्या है इसमें कमर धनुषाकार हो जाती है। तो हम ये सोचते हैं कि कहीं इसको टिटनेस तो नहीं हो गया, लेकिन ऐसा नहीं होता। और पशु क्या है कि अपने आसपास के क्या है कि जैसे माहौल से अधिक सचेत रहता है कहीं कहीं पर, और पशु की क्या है कि जैसे चेहरे व आंखों की क्या है कि गतिविधियों से पागलपन के जैसे लक्षण क्या है कि उसे प्रकट हमें दिखाई देते हैं। और पशु जमीन पर बैठे हुए या लेटे हुए बार बार पैर चलाता है तथा पेट पर मारता है, यानी पेट दर्द के लक्षण भी इसको हमें साथ दिखाई देते हैं। और पशु बार बार सिर भी पटकता है तथा आसपास के माहौल होने से, माहौल में क्या है कि शोर होने से क्या है कि सिर व पैर चलाता है वो अधिक मारता रहता है। और पशु की जो इच्छा के बगैर क्या है कि मूत्र व गोबर बार बार निकलता रहता है और पशु किसी आवाज़ से इधर उधर उछलता फदकता रहता है और उसकी हृदय की धड़कन भी पशु की बढ़ जाती है।
और ये लक्षण यदि अधिक उम्र के बछड़ों में भी देखने को मिले तो इसके अंदर क्या है कि आधा घंटे के अंदर अंदर उसकी जो बछड़े हैं उनकी मौत भी हो जाती है। अब इसका ट्रीटमेंट क्या करना है, देखो ट्रीटमेंट के तौर पर मैं यदि बताऊं तो आपको ट्रीटमेंट इनका यही ट्रीटमेंट करोगे तो आप अपने पशु को जो हाइपोमैग्नीशियम tetany है इससे आप बचा सकते हैं। अब आपको हाइपोमैग्नीशियम tetany का जो ट्रीटमेंट आपको मेरी टेबल के ऊपर दिख रहा है, ये आप अपने पशुओं पर जो ट्रीटमेंट करना है। तो सबसे पहले इसके अंदर किसकी ज़रूरत होती है, मैग्नीशियम की, इसलिए हमें जो है माइफेक्स दिख रही है आपको, ये माइफेक्स लगानी है। माइफेक्स कितनी देनी है, ये साढ़े चार सौ एम एल आई वी यानी इंट्रावेनस लगानी है, स्लो लगानी है। ये हाइपोमैग्नीशियम जिसमें क्या साल्ट हो, कैल्शियम मैग्नीशियम बोरोग्लूकोनेट, ये माइफेक्स आपको लगानी है साढ़े चार सौ एम एल। और साथ ही साथ आपको क्या करना है कि जो मैग्नीशियम आता है वो 200 से 300 एम एल सबकट भी लगाना है। साथ में सबकट भी इस इंजेक्शन को आप लगा सकते हैं, या वैसे भी मैग्नीशियम ला करके, मैग्नीशियम पाउडर आता है, एक मैग्नीशियम पाउडर ला करके आप और पानी में डाल करके और उसको आईवी भी चढ़ा सकते हैं, लेकिन स्लो। लेकिन मैं तो ये बताऊंगा कि जो आपको ये मैग्नीशियम की माइफेक्स दिख रहा है आपको इंजेक्शन, ये आप अपने पशुओं को लगाएं, ये तो लगाना ही लगाना है। और साथ ही साथ आप अपने पशुओं को जो इंजेक्शन मल्टीविटामिन के तौर पर आता है, जैसे मैंने बताया ट्राइबीवेट, ये ट्राइबीवेट इंजेक्शन लगाना आप अपने पशुओं को 15 से 20 एम एल इंट्रामस्कुलर या इंट्रावीनस। ये जो इंजेक्शन इंटास कंपनी का आता है ट्राइबी, या कोई भी बढ़िया कंपनी का जो मल्टीविटामिन इंजेक्शन है वो आप अपने पशुओं को लगाना है। और साथ ही साथ जो लगाना है इंजेक्शन वो लगाना है एविल, ये 10 से 15 एम एल इंट्रामस्कुलर ये इंजेक्शन लगाना है। अब इंजेक्शन तो आपको सिर्फ और सिर्फ यही इंजेक्शन लगाने हैं, क्या एक तो माइपेक्स लगाना है और एक जो इंजेक्शन मल्टीविटामिन आता है ट्राइबीवेट और एक एविल इंजेक्शन लगाना है। इस Grass tetany के अंदर यही ट्रीटमेंट होता है। और अब आपको ओरली क्या देना है, देखो ये सभी सभी जो इंजेक्शन है जो मैंने इंजेक्शन बताए आपको, ये सभी इंजेक्शन आप पशु चिकित्सक की देखरेख में लगाएं या पशु चिकित्सक से सलाह लेकर के ही जो ये इंजेक्शन है वो लगाएं, या आपके नज़दीक जो वेटरनरी डॉक्टर है उससे बुला करके आप अपने पशु का ट्रीटमेंट करवाएं। लेकिन जो मैंने ट्रीटमेंट बताया है ये Grass tetany का ये सबसे बेस्ट ट्रीटमेंट है। और साथ ही साथ आप इसे ओरली दे सकते हैं, जैसे विरबे कंपनी की आती है FORTIZEL, ये 500 एम एल एक साथ ओरली देनी है आप अपने पशुओं को, 500 एम एल एक साथ, जैसे 500 एम एल आज दे दिया आपने और 500 एम एल कल, इस प्रकार लगातार 3 दिन आप अपने पशुओं को जो ये FORTIZEL आती है विरबे कंपनी की, ये देनी है। और रही बात हो सके तो सुविधा के तौर पर आप जो ये मैग्नीशियम सल्फेट पाउडर आता है ये आप अपने पशुओं को ओरली दे सकते हैं 200 ग्राम, यानी 200 ग्राम आप मैग्नीशियम सल्फेट पानी में डाल करके घोल करके इसको और आप अपने पशुओं को पिला सकते हैं।
अब जो मैंने ये ट्रीटमेंट बताया आपको, Hypomagnesium tetany, Grass tetany, जितने मैंने ये रोग के नाम से ये जाना जाता है, इससे आप अपने पशु को ये ट्रीटमेंट कर सकते हैं। यदि आपके पशु का ट्रीटमेंट जल्दी मिल जाएगा तो आप अपने पशुओं को बचा सकते हैं। यदि आपको इस तरह की वीडियो यदि आपको अच्छी लगी है तो नीचे जाके आप कमेंट में लिखें, और हो सके तो आप ये वीडियो है ये आप अपने दोस्तों के साथ और पशुपालकों के साथ शेयर भी करें। जिस प्रकार से आपको अपना अच्छा रिस्पॉन्स दे रहे हैं Vet Pet and Cattle channel को, इसी तरह से आप अच्छा रिस्पॉन्स देते रहें। इस चैनल पर आपको अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो हर समय आपको मिलती ही रहेंगी। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें और नीचे जाके आप वीडियो को लाइक करें। आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो लेकर के आता हूँ। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।